Hello and welcome you all to beat the street. India में स्पेशल सिचुएशन का काफ़ी माहौल चल रहा है और अब अनाउंस हो चुका है सबसे बड़ा मर्जर, और आप कह सकते हैं एक सबसे बड़ा कॉर्पोरेट एक्शन इंडिया का पूरे साल में अगर आप देखेंगे ना, इस अप्रैल में वो हो चुका है। HDFC और HDFC bank जो कि इंडिया के HDFC limited जो इंडिया का सबसे बड़ा लोन प्रोवाइडर है और इंडिया का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक HDFC bank, दोनों मर्ज होने वाले हैं और ये एक ट्रांसफॉर्मेशनल मर्जर होने वाला है। उसके बारे में आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको समझने में हेल्प करें। तो सबसे पहले समझते हैं कि यार, अ, इंडिया का largest housing finance company HDFC limited, तो उसका टोटल एयूएम की हम बात करें तो 5.26 ट्रिलियन की उसकी टोटल एसेट अंडर मैनेजमेंट है और मार्केट कैप है 4.44 ट्रिलियन का। वहीं अगर HDFC bank की बात करें तो उनका असेट, अ, जो है asset with the market cap of 8.35 trillion rupees का उनका मार्केट कैप यहाँ पर निकल के आता है। अब ये जो होगा इसमें मर्जर किस तरीके से होगा तो आपको मैं बता देता हूँ। मर्जर की जो, अ, you know HDFC जो लिमिटेड है और HDFC bank है, तो ये पहले इनका किस तरीके से इसका परफॉर्मा था वो मैं आपको बता देता हूँ। HDFC bank, HDFC limited क्या थी, इनकी होल्डिंग कंपनी थी। होल्डिंग कंपनी मतलब होता है कि पापा, और HDFC bank क्या था, इनका सन। तो HDFC bank में ऑलरेडी इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया हुआ था। HDFC limited जो भी थी, जो, जो मॉर्टगेज और हाउसिंग फाइनेंस का काम करती थी, उससे सारी कंपनियां निकली है, मतलब कि HDFC लाइफ भी उसी से निकली है। तो ये सारी इनकी सब्सिडरी कंपनीज थी जिसमें HDFC limited और HDFC bank को अभी मर्जर किया जा रहा है। HDFC लाइफ और इसमें अभी भी HDFC limited की होल्डिंग है, तो HDFC लाइफ हो गया, HDFC AMC हो गया। तो अगर हम देखेंगे आज पूरा HDFC ग्रुप ही बूम पर है। उसके पीछे का रीज़न ये है कि HDFC limited और HDFC bank अगर जब मर्ज हो जाएगा तो ये one of the, one of the नहीं, इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी, क्योंकि दोनों का मार्केट कैपिटलाइजेशन काफ़ी हैवी है और निफ्टी में इन दोनों का काफ़ी वेटेज है। और जैसे ही इन दोनों में वैल्यूएशन बढ़ते हैं तो पूरे इंडिया की अगर हम मार्केट कैप वाइज बात करें तो निफ्टी का मार्केट निफ्टी में परसेंटेज वॉल्यूम बढ़ जाता है। और अगर हम इसकी टाइमलाइन की बात करें तो इसमें काफ़ी अप्रूवल्स की जरूरत होगी, जैसे आरबीआई के अप्रूवल की जरूरत होगी, क्योंकि HDFC limited जो है वो मॉर्टगेज कंपनी, HDFC bank का बैंकिंग का काम करती है। तो बैंक में क्या होता है, आरबीआई का अप्रूवल लगता है और आरबीआई बोलता है कि अगर आप कोई सी भी ऐसे काम में इन्वॉल्व हैं जो बैंकिंग से रिलेटेड नहीं है, मतलब कि नॉन बैंकिंग से रिलेटेड है, जैसे HDFC life life insurance का काम करती है, एएमसी Mutual Fund बेचने का काम करती है, तो आपको उन बिजनेस को डाइवेस्ट करने की जरूरत होती है। इसमें अभी क्लैरिटी चाहिए, अभी तक इसमें कोई HDFC की तरफ से आया नहीं है। 11:30 AM पे अभी उनकी एक कॉन कॉल है, तो उसमें ये चीज़ें क्लैरिटी होनी चाहिए। उसके बाद देखना होगा कि ये किस तरीके से निकल के आता है। इसके अलावा आरबीआई, आईआरडीएआई, क्योंकि इंश्योरेंस अथॉरिटी का भी अप्रूवल चाहिए, सीसीआई का अप्रूवल चाहिए क्योंकि काफ़ी बड़ा मर्जर है यहाँ पर, सेबी का अप्रूवल चाहिए और स्टॉक एक्सचेंज का अप्रूवल यहाँ पर आने वाले समय में इसमें लगने वाला है। तो this that will take around you know eighteen months के लमसम लग सकता है। तो ये अगले साल अगले साल का क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री तक ये इसका जो you know complete है ट्रांसफॉर्मेशन निकल के आएगा। अब आ जाते हैं कि परफॉर्मा शेयर होल्डिंग किस तरीके से होगी। तो 42 share of HDFC bank, कितने? 42 share of HDFC bank, क्योंकि HDFC Bank और वर्सेज HDFC limited के यहाँ पर 25 शेयर्स दिए जाएंगे HDFC limited के, और इस तरीके से ये Merger यहाँ पर कंप्लीट होने वाला है। अगर हम कल की क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से देखें तो हमारा जो HDFC Bank है, HDFC Bank यहाँ पर प्रीमियम में नजर आता है, वो आता है 3.28% के प्रीमियम में, बट HDFC दोनों ही इसमें पॉजिटिव है, क्योंकि HDFC limited में क्या था कि HDFC limited ने HDFC limited क्योंकि एक पेरेंट कंपनी के रूप में जानी जाती थी, और पेरेंट कंपनी जब भी HDFC Bank में इन्वेस्ट करती है, मतलब ये आप कोई सी भी कंपनी हो, इंडिया की कोई भी कॉन्ग्लोमरेट हो, अगर हम टाटा सन्स भी देखते हैं तो टाटा सन्स की जो होल्डिंग कंपनी है वो डिस्काउंट पे ट्रेड होती है, क्योंकि होल्डिंग कंपनी का होल्डिंग कंपनी का अपने आप में डिस्काउंट में ट्रेड होती है। अगर आप कोई सी भी बजाज की भी होल्डिंग कंपनी देखेंगे, कोई सी भी कंपनी होल्डिंग कंपनी देखेंगे, मिनिमम वो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट पे ट्रेड होती है जितना उनका वैल्यूएशन है, जबकि थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट यहाँ तक कि कभी किसी किसी कंपनी में नाइन्टी परसेंट तक का भी डिस्काउंट देखने को मिल जाता है जो होल्डिंग कंपनी होती है। तो HDFC limited already holding company है, वो ऑलरेडी डिस्काउंट पे ट्रेड हो रही थी क्योंकि उसके पास काफ़ी सारी कंपनीज है। उन कंपनीज का अगर मैं नाम बताऊँ तो उसमें अलग अलग होल्डिंग में HDFC Bank का twenty five point eight percent की होल्डिंग है, HDFC Ergo में fifty point five, HDFC Life forty nine point eight eight, HDFC AMC fifty two point sixty two, Credila ninety percent और ग्रुप फाइनेंस जो बाद में Merger हो गया बंधन बैंक बना, उसमें करीबन दस पंद्रह परसेंट के लमसम का स्टेक कंपनी ऑलरेडी होल्ड करती है। तो उसके कारण क्या होता है कि कंपनी ऑलरेडी डिस्काउंट पे ट्रेड होती है और उसके कारण काफ़ी वैल्यू अनलॉकिंग होगी। अगर यहाँ से H D F C life, H D F C M C अलग हो जाता है और डाइवेस्टमेंट किया जाता है तो वहाँ से काफ़ी वैल्यू अनलॉकिंग की अपॉर्चुनिटी HDFC limited को मिलेगी और वो HDFC limited के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो सबसे प्राइमरी अगर हम देखते हैं तो HDFC limited के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। बाकी दोनों ही स्टॉक ऑलरेडी सात से आठ आठ परसेंट का यहाँ पर अपमूव दे चुके हैं। इसके पीछे की विन विन सिचुएशन की अगर हम बात करें तो ये सारे स्टेक होल्डर के लिए कंपनी के हिसाब से विन विन सिचुएशन है, क्योंकि इसमें स्ट्रक्चरल ड्राइवर हाउसिंग सेक्टर के लिए, क्योंकि हाउसिंग सेक्टर अपने आप में एक पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन चेंज पे है, क्योंकि वो जो उसकी जो रेट्स हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो काफ़ी गिर चुकी है और जो उनके वहाँ पर जो डिमांड आ रही है वो अनबिलीवेबल डिमांड यहाँ पर हाउसिंग सेक्टर में देखने को मिल रही है। इसके अलावा सिक्योर्ड और लॉन्ग टर्म जो प्रोडक्ट्स हैं वो एसेट के पोर्टफोलियो मिक्स को कंपनी की बैलेंस शीट बनाने में हेल्प करेंगे। क्रॉस सेलिंग में काफ़ी हेल्प हो जाएगी क्योंकि जो ब्रांचेज HDFC Bank ने खोली है वहाँ पे HDFC के प्रोडक्ट बिक सकते हैं, HDFC की जो ब्रांचेज हैं वहाँ पे HDFC Bank के प्रोडक्ट बिक सकते हैं। इसके अलावा अर्बन, सेमी अर्बन और रूरल जियोग्राफीज में काफ़ी लेवरेजिंग करने की यहाँ पर कैपेबिलिटीज जनरेट होगी। Multi decadal mortgage underwriting expertise और क्रेडिट साइकिल्स में जो कंपनी का एक्सपर्टीज है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं यूज होता हुआ नजर आएगा। कंबाइंड बैलेंस शीट की बात करें तो 17.87 ट्रिलियन की बैलेंस शीट हो जाएगी जो इंडिया की इसको one of the top companies में लेके आता है, और इसकी नेटवर्थ जो है 3.3 ट्रिलियन हो जाएगी जो लार्जर अंडरराइटिंग करने में कैपेबल होगी। इसके बाद अगर हम बात करते हैं टोटल एडवांसेस की तो बारह कर, बारह बारह लाख करोड़ के एडवांसेस HDFC Bank के पास है, पाँच लाख करोड़ के लमसम के HDFC limited के पास है। तो प्रोफोर्मा अगर हम देखते हैं तो सत्रह lakh eighty seventeen lakh eighty six crore के एडवांसेस कंपनी के पास हो जाते हैं और इसमें काफ़ी अच्छा मिक्सचर आपको देखने को मिल जाता है mortgage wise, retail wise, commercial, rural, corporate. तो कोई भी ऐसा नहीं रहता है। जैसे अगर हम पहले देखते थे तो HDFC Bank में हमेशा कमर्शियल फोकस देखने को मिलता है, कमर्शियल और रिटेल फोकस 35% और 28%। वहीं HDFC limited में इंडिविजुअल फोकस था। तो ये सारा जब मिक्स हो जाएगा तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक अच्छी बैलेंस शीट यहाँ पर उभर के आएगी, जो कंपनीज को, दोनों कंपनी का जब मर्जर हो जाएगा तो काफ़ी हेल्प करेगी। अगर हम मॉर्टगेज वाइज बात करें तो होम लोन की बुक जो है, उनकी होम लोन की बुक में 25% का केगर देखने को मिल जाता है, जो कंपनी को ऑलरेडी अपने आप में काफ़ी ग्रोथ कंपनी बनाता है। और अगर हम देखें भी, आपने अगर पिछले टाइम में भी देखा होगा, पिछले 10 सालों में कंपनी की ग्रोथ काफ़ी तेज़ रही है। पिछले एक साल में जब से आदित्य पुरी छोड़ के गए हैं तब से थोड़ी सी स्टेगनेंसी हमारे को स्टॉक में परफॉर्मेंस में देखने को मिली। उसके बाद अभी वापस से वो जो है ग्रोथ वापस से स्टार्ट हो चुकी है। कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू की साइड से बात करें तो credit card, personal loan, two wheeler loan, auto loan, ये सारे HDFC Bank के थ्रू जाते थे। तो वहाँ पर कहीं ना कहीं कंपनी अभी जो असेट का टर्नो टेनोर है वो यहाँ पर आते आ, आने वाले समय में जैसे टर्म डिपॉजिट और सेविंग डिपॉजिट है, वहाँ पर लाइबिलिटी टेनोर है, तो वहाँ पर जो long term tenure product on the liability side में थे और जबकि जो असेट साइड में थे, असेट के जो टेनोर थे वो यहाँ पे कम साइज के हुआ करते थे। तो जब मॉर्टगेज लोन आएगा तो वहाँ पर भी आ, कहीं ना कहीं एक असेट का जो टर्न टेनोर है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा। जो अपॉर्चुनिटी टू क्रॉस सेल है, तो आपके पास जब क्या होम लोन में क्या होता है, 20 साल का जैसे टाइम लाइन होता है, तो आप क्या हो सकता है कि आप उसमें बीच में क्रेडिट कार्ड बेच सकते हो, उसको पर्सनल लोन बेच सकते हो, टू व्हीकल लोन बेच सकते हो, ऑटो लोन बेच सकते हो। तो ये सारी चीज़ें इसके साथ क्रॉस सेलिंग में काफ़ी फ़ायदेमंद हो जाती है। और आपके पास जब जो कस्टमर होता है वो आपके साथ लंबे टाइम तक रहता है तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए फ़ायदेमंद होता है एज ए कंपनी। तो H D F C H D F C bank पहले अलग अलग हुआ करते थे, अब साथ हो जाएंगे तो उसके प्रोडक्ट भी वो बेच पाएगा। तो this is something which is we need to think. Bank की अगर हम ब्रांच डिपॉजिट्स कंपाउंड की अगर हम बात करते हैं तो लेस देन फाइव ईयर्स के वन एक्स हैं, फाइव टू टेन ईयर्स वाले थ्री एक्स हैं, टेन टू फिफ्टीन ईयर्स वाले टेन एक्स हैं, ट्वेंटी प्लस ईयर तो कंटिन्यूड ब्रांच एक्सपेंशन तो वहाँ पर हो ही रहा है सेवेंटी फाइव एक्स और नाइन्टी प्लस प्लस परसेंटेज वाली जो ब्रांचेज हैं वो फिफ्टीन ईयर ओल्ड हैं, तो वहाँ से ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी बढ़ जाएगी। तो HDFC limited की जो ब्रांचेज हैं वहाँ से HDFC के प्रोडक्ट्स बेचने आएंगे और HDFC limited के जो जो ब्रांचेज हैं जहाँ से लोन की शाखा है वो वहाँ से बैंकिंग की भी फैसिलिटीज़ अब आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये इस सब में थोड़ा टाइम लगेगा। इसके अलावा कंपनी के जो और दूसरे प्रोडक्ट्स हैं तो वो कस्टमर की लाइफ टाइम वैल्यू क्रिएट करने में हेल्प करेंगे, चाहे लाइफ इंश्योरेंस हो, जनरल इंश्योरेंस हो, हेल्थ इंश्योरेंस हो, इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट हो, क्रेडिट कार्ड हो, पर्सनल लोन हो, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी अपने आप में एक काफ़ी बड़ी, आप कह सकते हैं ना कि उसमें सभी कुछ है। फाइनेंशियली आपको अगर एक भी प्रोडक्ट चाहिए तो सारे प्रोडक्ट्स आपको H D F C H D F C bank में यहाँ देखने को मिल जाते हैं। Best in class cost of operation हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग डेटा एनालिटिक्स और डिजिटल कॉम्पिटेंसीज है, जो अलग अलग खर्चा किया जाता था वो सब एक साथ लेकर आ जाएंगे, जिसके कारण क्या होगा कि इफेक्टिवनेस बढ़ जाएगी और इसके कारण इनेबल, इसे इनेबल करेगा लार्ज टिकट लोन को, क्योंकि क्या होता है ना पहले अलग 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 हुआ करते थे, अभी क्या हो जाएगा कि सब कंबाइन हो जाएंगे तो बैलेंस शीट बढ़ जाएगी और बैलेंस शीट बढ़ेगी तो लार्ज टिकट साइज वाले जो लोन्स हैं उनको अंडरराइटिंग करने में हेल्प मिलेगी। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, क्रेडिट और इंफ्रास्ट्रक्चर लेंडिंग में भी यहाँ पर कहीं ना कहीं कंपनी को हेल्प मिलने वाली है। अब आ जाते हैं कि इंटीग्रेशन किस तरीके से होगा, तो इंटीग्रेशन होगा यहाँ पर लोगों का, प्रोसेस का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, बैंकिंग के, बैंक का जो एडजस्ट है, एडजस्टमेंट जहाँ पे बैंकिंग मॉडल में एडजस्टमेंट चाहिए वो एडजस्टमेंट किए जाएंगे, और लिमिटेड डिसरप्शन होगा क्योंकि दोनों ही अपने आप में विन विन सिचुएशन यहाँ पर रहने वाली है। अब टोटल अगर हम इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग की बात करें तो HDFC bank, HDFC और यहाँ पर कितना डेल्टा यहाँ पर निकल के आ रहा है वो यहाँ पर देखना, डेल्टा मतलब कि कितना चेंज यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है, तो वो यहाँ पर आपको साफ आपके सामने यहाँ पर रखा गया है कंपनी के द्वारा। परफॉर्मा है तो ये ऐसा नहीं है कि एक्चुअल में होगा, इसमें और कुछ चेंजेस भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर हर चीज़ में आपको देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। एनुअलाइज अगर हम पेट की बात करें तो वहाँ पर 37% की ग्रोथ हो सकती है। अगर ईपीएस की बात करें तो ईपीएस में 3% का उछाल यहाँ पर देखने को मिल सकता है। नेटवर्थ वाइज 44% का उछाल देखने को मिल सकता है। बीवीपीएस अगर बुक वैल्यू पर शेयर की बात करें तो 8%, एडवांसेज यहाँ पे 42% तक की ग्रोथ आपको आने वाले समय में दे सकते हैं। HDFC limited पर से अगर हम बात करते हैं तो और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो में भी 30% का उछाल देखने को मिल सकता है। अगर टाइमलाइन की बात करें तो टाइमलाइन यहाँ पर सबसे पहले 4 महीने लग जाएंगे, जिसमें सेबी का, आरबीआई का, आईआरडीएआई और सीसीआई का अप्रूवल देखने को मिलेगा। 4 अप्रैल को यह अनाउंसमेंट हुआ है, आज सुबह 9 बजे से पहले ये अनाउंसमेंट हुआ है और आठ एट फिफ्टी सिक्स पे इसको डाला गया था बीएसई के एक्सचेंज पे। एनसीएलटी के अप्रूवल चाहिए होगा जिसमें ट्वेल्व टू फोर्टीन मंथ्स लग जाते हैं और फिर एक महीना लगेगा आरओसी की फाइलिंग में। तो अप्रॉक्स अप्रॉक्सीमेट क्वार्टर टू से quarter three financial year twenty four तक ये कंक्लूड हो जाना चाहिए। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो सारी कंपनीज हैं उनको अलग किस तरीके से किया जाएगा, उसकी जो प्रोसेस होगी वो काफ़ी देखने लायक यहाँ पर रहेगी। अब यहाँ पर देख लेते हैं मैनेजमेंट का इस पे क्या कहना है, क्योंकि Merger काफ़ी Mega Merger होने वाला है। तो दीपक पारेख जो कि कंपनी HDFC के चेयरमैन है, उनका यहाँ पर मानना है कि इसके कारण जो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं, रेरा की जो फैसिलिटीज़ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस जो है हाउसिंग सेक्टर का, गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव हैं, वो सारे यहाँ पर इस पोटेंशियल Merger के बाद काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा कंपनी के लिए, क्योंकि कंपनी एक लंबे इंफ्रास्ट्रक्चर लोन, क्रेडिट ग्रोथ में हेल्प कर पाएगी। इकोनॉमी की जो क्रेडिट ग्रोथ हो रही है जहाँ पर बूस्ट देखने को मिल रहा है, अफोर्डेबल हाउसिंग हो गया, चाहे आपका प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग हो गया, एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया, वहाँ पर काफ़ी हेल्प आपको HDFC ग्रुप देने वाला है। दूसरी बात आ जाती है अतानु चक्रवर्ती जो कि चेयरमैन है HDFC Bank के, उन्होंने कहा कि यार हम सारे प्रोडक्ट, फाइनेंशियल प्रोडक्ट को एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर लाने वाले हैं, जिसके कारण सभी को हेल्प होगी इन टर्म्स ऑफ ग्रोथ, सारी कंपनीज को HDFC की और सारे कस्टमर्स को, ताकि एक ही जगह उनको सारे प्रोडक्ट्स देखने को आपको मिल जाएंगे। केकी मिस्त्री जो कि कंपनी सीईओ है HDFC limited के, और वाइस चेयरमैन भी हैं, उन्होंने बोला कि इस पोटेंशियल डी मर्जर के बाद कहीं ना कहीं जो ऑपरेटिंग लेवरेज होता है ना कि एक ब्रांच HDFC की अलग जगह खुली हुई है, एक HDFC Bank की खुली हुई है, तो वो ऑपरेटिंग लेवरेज हो जाएगा और एक ही ब्रांच से हम दोनों काम कर पाएंगे, तो वो कहीं ना कहीं कस्टमर बेस का भी लेवरेज देखने को मिलेगा, डिस्ट्रीब्यूशन का भी लेवरेज आपको देखने को मिल जाएगा। शशि जगदीशन की बात करें तो CEO MD HDFC bank के, उन्होंने कहा कि कंप्लीशन ऑफ द प्रोडक्ट के बाद हम सारे प्रोडक्ट को, रिटेल एसेट प्रोडक्ट को, डिस्ट्रीब्यूशन की स्ट्रेंथ को बढ़ा पाएंगे, कस्टमर बेस को बढ़ा पाएंगे और क्रॉस सेलिंग में काफ़ी हेल्प होगी, जिसके कारण काफ़ी सिनर्जाइज इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल अभी हमारे को देखना है कि जो कॉनकॉल होती है उसमें किस तरीके से बात रखी जाती है कि जो आने वाली कंपनियाँ हैं वो किस तरीके से जहाँ पर HDFC लाइफ और HDFC की जो अदर प्रोडक्ट्स हैं उसको किस तरीके से अलग किया जाता है नॉन बैंकिंग बिजनेस को, क्योंकि HDFC RBI के हिसाब से इन इन सारे बिजनेसेस को HDFC, AMC और इन तर, सारे तरीके के बिजनेस को अलग करना पड़ सकता है। और इसके अलावा अगर ये ये तो साथ साथ है ही, और HDFC में कितना यहाँ पर आने वाले समय में ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है, क्या एक्सपेक्टेशन है मैनेजमेंट की, वो यहाँ पर जरूर देखना इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ऑलरेडी शेयर में परफॉर्मेंस आ चुका है, शेयर में अपटिक देखने को मिल सकता है, बट अभी भी सिनर्जाइज इफेक्ट और आने वाले समय में रहेंगे और सिक्सटीन टू एटीन मंथ का ये टाइमलाइन है, तो ये कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि भाई एक ही दिन में सब कुछ हो जाएगा, आपको लगेगा आराम से क्वार्टर थ्री, क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री नेक्स्ट ईयर तक लग सकता है। तो आपको ऐसा नहीं है कि भाई आज के आज सब कुछ हो जाएगा, तो आपको थोड़ा सा सब्र रखना है कि भाई आज बढ़ गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आज आप से फोमो के चक्कर में, फियर ऑफ मिसिंग आउट के चक्कर में आपने उसको खरीद लिया। और अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आगे भी मिलने वाली है, तो ऐसा नहीं है कि आज छूट गया तो मतलब कभी आप नहीं पकड़ पाओगे। There are lot of opportunities will be available. और इसके अलावा क्या होता है ना कि बहुत सारे अप्रूवल्स होते हैं जो इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। एनसीएलटी का अप्रूवल हो गया, चाहे आपका रेरा से ए, रेरा नहीं, IRDAI का हो गया, CCI का अप्रूवल है, उनमें काफ़ी टाइम लाइन लग जाता है, कभी वो हो जाते हैं, कभी केस हो जाता है। तो उसमें उसके कारण क्या होता है ना कि वो, वो जो चीज़ है मर्जर और एक्विजिशन की, वो चीज़ें काफ़ी खिंच जाती है और उसके कारण काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। अगर जो आदमी पहले खरीद देता है तो वहाँ से फिर शेयर प्राइस में करेक्शन देखने को मिल जाता है। तो अपन तब खरीदेंगे जब करेक्शन हो चुका होगा या फिर उसमें कुछ ऐसी बात होगी तो हम खरीदेंगे और हम देखेंगे कि उसका जो, जो डेवलपमेंट है वो हम उसे ट्रैक करके फिर हम उसमें एक आप अच्छा उसमें पोजीशन बना सकते हैं। अभी एज ऑफ नाउ क्योंकि शेयर ऑलरेडी उसमें प्राइसिंग हो चुकी है तो आई डोंट थिंक अब ही इसमें कुछ भी क्रिएट करने की आपको पोजीशन करने की ज़रूरत है। तो this is for today's video. ये transformational merger one of the biggest mega event आप कह सकते हैं इंडियन इंडिया इंडियन हिस्ट्री वो होने वाला है। तो अगर आप वीडियो पसंद आई तो शेयर करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि किस तरीके से आपको लगी है। Thank you so much.